हेलो एवरीवन, जेईई हो या नीट, एग्जामिनेशन हॉल में क्वेश्चन तो बनाना पड़ेगा और उससे भी इंपॉर्टेंट है कि जल्दी जल्दी बनाना पड़ेगा। लेकिन हाँ, फिजिक्स में एक समस्या है बच्चों के साथ कि सवाल ही नहीं बनता है। तो सवाल उठता है कि सवाल जल्दी जल्दी कैसे बनेगा जब सवाल ही नहीं बन रहा है तो, यानी ट्रेडिशनल वाली पढ़ाई को छोड़ना पड़ेगा और एक अलग तरह का पढ़ाई करनी पड़ेगी जहां पर सवाल 10 सेकेंड के अंदर कैसे बनाया जाता है वो सिखाया जाए। तो हम लोग एक ट्रेडिशनल से बिल्कुल अलग पढ़ाई कर रहे हैं और जहां पर 10 सेकेंड के अंदर कोई भी सवाल कैसे बनाए ये सीखते हैं। देखो ये रोटेशनल मोशन, जिसका कि लेक्चर नंबर 1 करेंगे आज। रोटेशनल मोशन बच्चे के लिए पहेली बन जाता है, समझ में भी नहीं आता है, लेकिन तुम आज महसूस करोगे कि ये कितना आसान टॉपिक है जिसको सब मुश्किल बनाए रहता है। वाकई वीडियो के अंत में फील करोगे अरे ये तो बहुत आसान है। बस थोड़ा सा सिंसियर रहना है, हैंड रिटन नोट्स का यूज करना है, कॉपी पेन लेके बैठना है, देखना कैसे 10 सेकेंड के अंदर कोई भी सवाल हम लोग बना जाते हैं। तो तैयार हो जाओ, बहुत मजा आने वाला है। स्टार्ट करता हूं आज का लेक्चर नंबर 1। तो सबसे पहले आज का हमारा क्या गोल होगा? रोटेशनल मोशन लेक्चर नंबर 1 में आज का हमारा गोल होगा moment of inertia और types of motion of rigid body. ऐसे लिखा हुआ है ना, इसको उल्टा दो। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे आज types of motion of rigid body और इसके बाद पढ़ेंगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया को। जब हम types of motion of rigid body को पढ़ेंगे तो प्रश्न उठता है कि ये रिजिड बॉडी क्या होता है। तो सबसे पहले देखेंगे कि ये रिजिड बॉडी क्या है। यस, रिजिड बॉडी समझते हैं, ये सब तुमको पता ही है लगता है। जैसे कि मान लेते हैं ये कोई बॉडी है और एक बॉडी का एक पॉइंट ये ए है और दूसरा पॉइंट बी है। तो कहता है कि बॉडी के दो पॉइंट के बीच की दूरी अगर फिक्स हो जाए, चेंज नहीं करे विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो उसको बोलेंगे रिजिड बॉडी। जैसे देखो ये स्टाइलस है, इसके दो पॉइंट के बीच का दूरी विथ रिस्पेक्ट टू टाइम अगर नहीं बदले तो बोलेंगे ये है रिजिड बॉडी। इस पर ज़्यादा दिमाग लगाने का नहीं है क्योंकि सिंपल सी बात है, दो पॉइंट के बीच का दूरी फिक्स हो तो उसको बोलेंगे रिजिड बॉडी। ये अच्छा एग्जाम्पल है रिजिड बॉडी का। देख रहे हो वो जो बड़ा सा गोला है जिससे सारे क्यूब्स टूट रहे हैं, तो क्यूब्स तो बिछा, बिखर गया, लेकिन वो जो गोला है ना, गोला, वो एक रिजिड बॉडी है। गोला के दो पॉइंट के बीच का दूरी चेंज नहीं हो रहा है, यानी गोला का शेप नहीं बिगड़ रहा है, तो गोला हुआ रिजिड बॉडी।
अब हम लोग सीखेंगे रिजिड बॉडी के मोशन के टाइप को, यानी types of motion of rigid body. Rigid body के तीन तरह का मोशन हो सकता है। पहला है प्योर ट्रांसलेशनल मोशन, दूसरा है प्योर रोटेशनल मोशन और तीसरा है combined translational and rotational motion. तीनों को हम लोग ठीक से समझेंगे अच्छा से। तो सबसे पहले प्योर ट्रांसलेशनल मोशन समझते हैं। प्योर ट्रांसलेशनल मोशन समझो ठीक से। मान लेते हैं ये कोई बॉडी है और t बराबर जीरो पर यहां पर है और यही बॉडी सेम फोटो बनाना है, सेम फोटो समझना है। ये t बराबर t पर है, यानी t बराबर जीरो पर है ये बॉडी यहां पर, और t बराबर t पर यही बॉडी यहां आ गया। अब समझते हैं बॉडी में कितना पॉइंट होता है एक बॉडी में, बहुत सारा। तो मान लेते हैं ये पॉइंट है ए, और ये दूसरा पॉइंट है यहां पर बी, और ये तीसरा पॉइंट है यहां पर सी। टी बराबर जीरो पर बॉडी यहां पर है और टी बराबर टी पर, यानी कुछ देर के बाद बॉडी यहां पर आ गया, तो ये वाला पॉइंट मान लेते हैं यहां आ गया, ए डैश पर आ गया, और ये बी वाला पॉइंट यहां आ जाएगा, और ये सी वाला पॉइंट सी डैश मान लेते हैं, इसको बी डैश मान लेते हैं, यहां आ गया। प्योर ट्रांसलेशनल मोशन में होता क्या है कि बॉडी का जितना भी पार्टिकल है ना, हर पार्टिकल का सेम डिस्प्लेसमेंट होता है, यानी all particle of bodies undergo same displacement. यानी अगर ये पॉइंट, ये वाला पॉइंट अगर 5 मीटर डिस्प्लेस करेगा तो ये वाला पॉइंट को भी कितना डिस्प्लेस करना चाहिए, 5 मीटर, और इस पॉइंट को, इसको भी 5 मीटर ही डिस्प्लेस करना चाहिए। तो इसको बोलेंगे प्योर ट्रांसलेशनल मोशन। दूसरी बात, अगर बॉडी सेम टाइम में सेम डिस्प्लेसमेंट जाता है तो स्वाभाविक बात है कि सेम टाइम में सेम डिस्प्लेसमेंट, यानी डिस्प्लेसमेंट बटा टाइम करेंगे तो वेलोसिटी हो जाएगा, यानी बॉडी का हर पार्टिकल का सेम वेलोसिटी हो जाएगा। अगर बॉडी का हर पार्टिकल का सेम वेलोसिटी हो जाएगा तो बॉडी का हर पार्टिकल का सेम एक्सेलरेशन हो जाएगा। इसलिए नीचे लिख दिया हूं मैं, every point has same linear variables. Linear variables means जैसे डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, यानी सब लीनियर वेरिएबल सेम होना चाहिए। फंडा क्लियर है? तो हम लोग अब नेक्स्ट देखेंगे प्योर रोटेशनल मोशन को। प्योर रोटेशनल मोशन, इसको हम लोग ठीक से समझेंगे। जैसे देखो ये पीला पीला जो देख रहे हो क्या है, एक बॉडी है, और ये एक एक्सिस है, और एक्सिस को क्या कर दिए, फिक्स कर दिए हैं, और इसको रोटेट कर दिए, नचा दिए।
तो अब ये बताओ कि बॉडी का हर पार्टिकल किस तरह के पाथ में जाएगा, किस तरह के पाथ में। इसको ऐसे समझो जैसे पंखा है, पंखा छत से सीलिंग से लटका हुआ है, तो पंखा का जो ब्लेड है उसमें ढेर सारा पार्टिकल है। तो किसी एक पार्टिकल के बारे में सोचो, स्विच ऑन कर देंगे पंखे का, तो वो पार्टिकल का जो पाथ होगा वो कैसा पाथ होगा? यस, अपने से समझ जाओगे, मेरे समझाने की कोई जरूरत नहीं है। यानी अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन को फिक्स कर दिया जाए तो बॉडी का हर पार्टिकल किस पाथ में जाएगा? सर्कुलर पाथ में। वेरी गुड। तो कहता है कि अगर बॉडी का हर पार्टिकल सर्कुलर पाथ में जाए तो उस तरह के मोशन को बोलेंगे प्योर रोटेशनल मोशन। लिखा हुआ भी है, every point of the body moves in circle. और एक बात, हाँ, बॉडी का हर पार्टिकल किस पाथ में जाएगा? सर्कुलर पाथ में जाएगा। और ध्यान से देखोगे तो सारा पार्टिकल का जो सेंटर होगा ना सर्कुलर पाथ का, वो एक लाइन पर लाई करेगा। यस, उस लाइन को बोलते हैं हम लोग एक्सिस ऑफ रोटेशन। क्लियर है? Every point of the body moves in circle whose centre lies on a line called the axis of rotation. यानी उस लाइन को हम लोग एक्सिस ऑफ रोटेशन कहेंगे। अब particles on the axis will be relatively at rest. एक बात और समझना है, एक्सिस पर का जो पार्टिकल है उसको हम लोग रिलेटिवली रेस्ट में मानेंगे। किसमें मानेंगे? रेस्ट में। और एक्सिस को छोड़ के जितना भी बॉडी का पार्टिकल होगा सारा का सारा पार्टिकल सर्कुलर पाथ को जाएगा। दूसरे शब्दों में कह सकते हो कि अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन को फिक्स कर दोगे तब जो बॉडी का मोशन होगा उसको बोलेंगे प्योर रोटेशनल मोशन। जैसे यहां पे आप देखो क्या कर दिए हैं, इसके थ्रू इसको फिक्स कर दिए ना, यहाँ इसका एक्सिस है और इसको रोटेट करा दिए, तो बॉडी का हर पार्टिकल सर्कुलर पाथ में जाएगा, तो इसी को बोलेंगे प्योर रोटेशनल मोशन। या यूं समझो एक्सिस जो है ना, ये एक्सिस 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 फिक्स है, बॉडी रोटेट कर रहा है। यानी ऐसे समझो जैसे साइकिल है, साइकिल आगे नहीं बढ़ रही है और अपने जगह पर ही चक्का घूम रहा है। या ऐसा समझो साइकिल को उठा लिए इसमें और पैडल देना शुरू कर दिए, तो साइकिल का जो चक्का का जो मोशन होगा वो कैसा होगा? Yes, pure rotational motion. Fan का स्विच ऑन कर दें तो फैन का जो मोशन होगा उसको क्या बोलेंगे? Pure rotational motion. तो ध्यान रखना, अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन फिक्स हो विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड तो वैसे मोशन को बोलेंगे प्योर रोटेशनल मोशन। अब इसको देख लो, यहां पर हमने एक पार्टिकल माना और ये पार्टिकल किस तरह के पाथ में जा रहा है? सर्कुलर पाथ में। यहाँ एक दूसरा पार्टिकल माना, ये पार्टिकल किस पाथ में जा रहा है? सर्कुलर पाथ में। यहाँ एक पार्टिकल माना, ये पार्टिकल किस पाथ में जा रहा है? सर्कुलर पाथ में जा रहा है।
क्लियर हो गया ना? दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि बॉडी का हर पार्टिकल का सेम एंगुलर वेरिएबल होगा। जैसे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सेम होगा, एंगुलर वेलोसिटी सेम होगा, एंगुलर एक्सेलरेशन सेम होगा। नीचे लिखा हुआ देखो, every point has the same angular parameters that is theta, यानी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, थीटा हो गया एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ओमेगा हो गया एंगुलर वेलोसिटी और अल्फा हो गया angular acceleration about the axis of rotation. इस फोटो से भी समझ सकते हो। अब हम लोग समझेंगे combined translational and rotational motion को। जैसे एक बॉडी है और बॉडी का एक पॉइंट ये ले लिया और दूसरा पॉइंट ये लिया, तीसरा, चौथा, और एक सेंटर को भी ले लेते हैं। अब देखो, अगर इस पॉइंट का वेलोसिटी भी है और इस पॉइंट का भी वेलोसिटी भी है, इस पॉइंट का भी वेलोसिटी भी है और इसका भी भी और इसका भी भी, इसका मतलब बॉडी का हर पार्टिकल सेम तरह के मोशन को डिस्क्राइब करता है। यस, तो इसको हम लोग बोलेंगे प्योर ट्रांसलेशनल मोशन। बिल्कुल सही। अब इसमें जोड़ देते हैं। अब एक बॉडी ले लो, ये बॉडी क्या कर रहा है, इसका एक्सिस ऑफ रोटेशन फिक्स है और बॉडी खाली ऐसे रोटेट कर रहा है, रोटेट कर रहा है, ये आगे नहीं जा रहा है। वही साइकिल का चक्का, साइकिल को उठे उठ के उठा के पकड़ लिए और साइकिल पैडल देने लगे, तो चक्का का जो मोशन होगा कैसा होगा, प्योर रोटेशनल मोशन। समझा बात? ये हुआ। और ये क्या होगा, साइकिल में ताला लगा दिए और साइकिल को अगला चक्का को भी ताला लगा दिए, रोटेट नहीं कर रहा और साइकिल को लेके चल दिए, घूमने रहा है साइकिल को खाली आगे लेके चल दिए, तो क्या होगा, ये वाला होगा ना। अब दोनों को मिला दो, दोनों को मिला दोगे तब जो मोशन होगा, सेंटर ऑफ मास का ही देख लो, तो सेंटर ऑफ मास क्या होगा, आगे भी जाएगा और रोटेट भी करेगा। यस, यानी ट्रांसलेशनल और रोटेशनल जिसमें दोनों होगा ना, उसको बोलेंगे combined translational and rotational motion. जैसे ये वाला वीडियो देखो, मजा आ रहा है, देखो जैसे इसका थोड़ा सा मजा ले लो। फैन का मोशन कैसा होगा, प्योर रोटेशनल। जैसे दरवाजा खुलता है, गेट, कैसा मोशन होगा, प्योर रोटेशनल मोशन। आगे बढ़ने से पहले एक सोच तुम्हारे अंदर डाल देना चाहता हूं। सोच देखो, जिस दिन सोचना सीख जाओगे ना, उस दिन तो काम आसान हो जाएगी। तो सोचना सीखो जरा सा, सोचना।
तो सबसे पहले मान लेते हैं एक बॉडी है जो सर्कुलर मोशन कर रही है और उसका एंगुलर वेलोसिटी क्या है, ओमेगा है। ऐसे ऐसे घूम रहा है, एंगुलर वेलोसिटी कितना है, ओमेगा है, ठीक। और बॉडी किसी समय यहां पर है, लीनियर वेलोसिटी इसका ऐसे होगा v, तो v को बोलेंगे लीनियर वेलोसिटी और ओमेगा को बोलेंगे एंगुलर वेलोसिटी। दोनों में कुछ रिलेशन होगा, बिल्कुल होगा। तो v is equal to omega into r, याद कर लेना, v is equal to omega into r, जहां r क्या है, रेडियस है, r क्या है, रेडियस है, ओमेगा क्या है, एंगुलर वेलोसिटी, v क्या है, लीनियर वेलोसिटी। शीट में देख लोगे लिखा हुआ है, यानी v is equal to omega into r। अब देखो ये एक रिजिड बॉडी है जिसका ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है और वो एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से बॉडी रोटेट कर रहा है। अब इसका एक पार्टिकल मान लेते हैं ये है, और वो है एम वन पार्टिकल। बहुत सारा पार्टिकल होगा, ये किस पाथ में जाएगा, सर्कुलर पाथ में जाएगा। एंगुलर वेलोसिटी कितना है, ओमेगा है, तो लीनियर वेलोसिटी क्या होगा, ये रेडियस हम मान लेते हैं आर वन, तो ओमेगा इंटू आर वन हो जाएगा, यानी एंगुलर वेलोसिटी सबका सेम रहेगा। हम्म। अब मान लेते हैं एक दूसरा पार्टिकल है एम टू, ये भी किस पाथ में जाएगा, सर्कुलर पाथ में जाएगा, इसका भी सेंटर इसी लाइन पर होगा और ये रेडियस को हम are to मान लेते हैं। तो अगर इसका एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है तो लीनियर वेलोसिटी क्या होगा, ओमेगा इंटू are to हो जाएगा, रेडियस इसका are to मान लिए। और इसी प्रकार से एक और मान लेते हैं तीसरा एम थ्री पार्टिकल, तो ये भी किस पाथ में जाएगा, सर्कुलर पाथ में जाएगा। जैसा कि हमको पता है बॉडी का हर पार्टिकल सर्कुलर पाथ में जाता है और जिसका सेंटर एक लाइन पर लाई करता है और इसी लाइन को बोलते हैं एक्सिस ऑफ रोटेशन। और इसका रेडियस हम मान लेते हैं आर थ्री, यानी V three is equal to omega into R three. अब अगर इस बॉडी का हमको काइनेटिक एनर्जी लिखना हो तो कैसे लिखेंगे, तो देखो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, यानी यहां जो काइनेटिक एनर्जी होगा उस काइनेटिक एनर्जी को बोलते हैं रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। क्या होता है फॉर्मूला, तीन पार्टिकल ही है ना, half M one V one square, half M two V two square, half M three V three square. और बॉडी में कितना पार्टिकल होगा, बॉडी में कितना पार्टिकल होगा, बहुत सारा। तो क्या करेंगे, dot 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 कर देंगे, यानी बहुत सारा पार्टिकल आ गया। अब देखो half M one V one के जगह क्या रख दे, omega into R one square कर दिए। We to की जगह क्या रख देंगे, omega into R two square कर देंगे। We three की जगह क्या रख देंगे, Omega into R three square कर देंगे, डॉट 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 चलते रहेगा। अब देखो M one R one square into omega square, M two R two square into omega square, यानी सब में ओमेगा स्क्वायर है। ध्यान से देख रहे हो, omega square omega square omega square. तो करते क्या है ना, नीचे लिख देता हूं, हाफ यहां से एम वन उठा लेते हैं और यहां से आर वन स्क्वायर उठा लेते हैं। हाफ सब में है तो हाफ को बाहर कर लेते हैं। M one R one square ली, यहां से M two R two square ले लेते हैं, और यहां से M three R three square ले लेते हैं, और ऐसे ऐसे डॉट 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 कर देते हैं। और अंत में सबका ओमे कॉमन क्या आ गया, ओमेगा स्क्वायर। ये ओमेगा स्क्वायर कॉमन आ गया, वेरी गुड। तो बराबर क्या होगा, देखो ये एक टर्म आ रहा है ना, तो इसी टर्म को हम लोग आई से डिनोट करते हैं। ये आई क्या है, यस, इस चैप्टर का हार्ट आ गया, मोमेंट ऑफ इनर्शिया कहते हैं इसको, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। यानी जहां पर लीनियर मोशन जब होता था तो हाफ एम we square होता था, हाफ एम we square, तो यहां पर हो गया हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। यानी जब लीनियर मोशन होता है तो लीनियर वेलोसिटी भी की बात करते हैं, तो यहां पर एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा की बात करेंगे रोटेशनल मोशन में। और जहां पर मास की बात करते हैं लीनियर मोशन में, वहीं पर रोटेशनल मोशन में मास के जगह मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करते हैं। कुछ कुछ परसेप्शन आ रही है, यानी लीनियर मोशन में जहां मास की बात करते थे वहीं रोटेशनल मोशन में मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करें। तो अब स्टार्ट करेंगे, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में बात करेंगे। क्या है ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया, यानी आई बराबर यहां पर क्या आ गया, आई बराबर क्या आया, M one R one square, M two R two square, dot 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 कर देंगे। अभी से ही कुछ कुछ लग रहा है कि हम्म, कुछ कुछ लग रहा है। क्या लग रहा है, जैसे देखो ये एम वन है तो R one square, M one R one square, ये एम टू है are to है, M two R two square, M three R three, M three R three square. तो लग रहा है बड़ा ही इंपॉर्टेंट चीज है। देखो आगे, तो अब हम लोग मोमेंट ऑफ इनर्शिया को समझेंगे। मोमेंट ऑफ इनर्शिया शॉर्ट में इसको लिख सकते हैं M O I, moment of inertia. क्या होता है, जैसे एक बॉडी ले लिया जिसका कि मास है एम, और इस बॉडी की यहां से परपेंडिकुलर दूरी, ध्यान रखना कैसा दूरी, परपेंडिकुलर दूरी आर है।
और इस बॉडी को इस एक्सिस के अबाउट रोटेट कराएँगे, इसको बोलेंगे axis of rotation, axis of rotation. तो ये बॉडी किस पाथ को फॉलो करेगा, जैसा कि पहले से ही पता है, किस पाथ को, सर्कुलर पाथ को, सर्कुलर पाथ को जाएगा, जिसका सेंटर यहां पर होगा और ये इसका दूरी हुआ आर। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई बराबर बोलेंगे M into R square. Clear है? दूसरा देखो, मान लेते हैं ये कोई एक्सिस ऑफ रोटेशन है और यहां एक बॉडी है जिसका कि मास है एम वन और इसका दूरी यहां से है आर वन, और ये एक दूसरा बॉडी है जिसका कि मास है एम टू और ये दूरी है are to, और ये एक तीसरा बॉडी है जिसका कि मास है एम थ्री और दूरी है आर थ्री, और ये है एक्सिस ऑफ रोटेशन, ये वाला लाइन ऐसे ऐसे कर देना तो समझ जाना कि एक्सिस ऑफ रोटेशन की बात कर रहे हैं। तो बोलेगा इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, क्या पूछेगा, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा। एक बात ध्यान रखना, ये जो दूरी है ना आर वन, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ये are to भी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है और आर थ्री भी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। तो I is equal to क्या हो जाएगा, I is equal to moment of inertia. Clear है? क्या लिखेंगे, M one into R one square, M two into R two square, M three into R three square. मजा आ रहा है ना, मजा आ रहा है। अब एक सवाल है तुझसे मेरा, ध्यान से समझना। ये कोई एक्सिस ऑफ रोटेशन है, सोच के बताओगे। ये एक बॉडी है, पहले तो ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है और ये बॉडी है जिसका कि मास एम है। ध्यान से समझना, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, ये वाला दूरी है, मास मान लेते हैं फाइव के जी है, ठीक, और ये दूरी है थ्री मीटर मीटर, और यहां से दूरी है फाइव मीटर और ये दूरी है फोर मीटर। तुमको ये बताना है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जब हम लिखेंगे तो एम तो लिखेंगे फाइव के जी, एम हुआ, दूरी क्या लिखेंगे, चार की पांच की तीन, क्या लिखेंगे, यस थ्री लिखेंगे। बहुत बढ़िया जवाब। कहने का मतलब है कि परपेंडिकुलर दूरी लेंगे मास का, एक्सिस ऑफ रोटेशन से कौन सा दूरी लेंगे, परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेंगे, तो इसलिए यहां पर थ्री मीटर स्क्वायर हो गया। तो एक तरह से हो गया फिफ्टीन केजी मीटर स्क्वायर, यानी यूनिट भी क्लियर हो गया, यानी मोमेंट ऑफ इनर्शिया का यूनिट हो जाएगा KG metre square, M R square. M मतलब मास, मास मतलब केजी, और आर स्क्वायर मतलब मीटर, यानी metre square, KG metre square. और डायमेंशन हो जाएगा केजी का हो गया एम और दूरी का स्क्वायर का हो गया एल टू, यानी एम एल पे पावर टू। तो इसी बात पे हो जाए एक सवाल, नीट 2004 में पूछा हुआ है। Three particles each of mass M, तीन पार्टिकल है, तीनों का मास एम है, are situated at the vertices of an equilateral triangle, ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ABC of side L centimetre shown in figure, figure में दिखाया हुआ है। The moment of inertia of the system about a line A X, ये देखो ए है और ये एक्स है, ये ए एक्स लाइन है, परपेंडिकुलर टू ए बी, यानी ए बी का, ए बी का परपेंडिकुलर ए एक्स लाइन है, and in the plane of A B C, यानी ए बी सी के प्लेन में ही ये ए एक्स लाइन है। In gram centimetre square unit बोल रहा है, क्या होगा इसमें? बहुत आसान है। अब क्या करोगे, वीडियो को पॉज कर लोगे और खुद से ट्राई करने का कोशिश करो। तो ये देखो, ये मास की दूरी कितनी है इस एक्सिस से, जीरो, और इस मास की इस एक्सिस से कितनी दूरी है, एल, और इस मास का इस एक्सिस से ये दूरी लेंगे कि ये दूरी ले, ये लेंगे ना। तो अब देखो ये अगर एल है, ये भी एल है, तो ये दूरी कितना होगा, ये दूरी तो ये 60 डिग्री होगा। ऐसे भी जानते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल में ये आधा हो जाएगा, तो ये एल बाई टू हो जाएगा। ऐसे भी L cos 60, L cos 60 यानी कॉस 60 बराबर हाफ, यानी ये दूरी हो जाएगा हाफ। तो अब बताओ मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, वीडियो को पॉज करके खुद से ट्राई करके आंसर मिलाओगे, ठीक। चलो मैं बताता हूं। आई बराबर ये एम तो ठीक है, लेकिन इसका दूरी इस एक्सिस, मास लेना है और मास की दूरी लेना है उस एक्सिस ऑफ रोटेशन से, एम इंटू आर स्क्वायर हो गया, यानी मास लेंगे और मास की दूरी लेंगे, एम इंटू जीरो स्क्वायर, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया। उसका कितना हो जाएगा, एम इंटू एल स्क्वायर, और इसका एम इंटू ये दूरी की ये दूरी, ये दूरी ना, वेरी गुड। तो कुल मिला के कितना आ गया, M L square plus M L square by four, है ना। अब ये फोर को इधर गुना करेंगे तो फोर प्लस एक five M L square divided by four हो जाएगा। परसेप्शन आई थोड़ा सा, आई। नेक्स्ट एक और सवाल को बना के देखो तो इसको बना के देखो, छोटा छोटा सवाल बना लेते हैं हम लोग ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ये है एक्सिस ऑफ रोटेशन और इस एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट इस चारों का मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना है। ऑप्शन भी दिया है, वीडियो को पॉज करके पहले आंसर निकाल लो, उसके बाद सॉल्यूशन देखोगे। ठीक है, तो कौन सा आंसर हो जाएगा? ये वाला। आ गया? नहीं, यस आ गया। तो कैसे निकालेंगे? आई इज इक्वल टू, देखो एम इंटू आर स्क्वायर, यानी इस एक्सिस से दूरी देखेंगे, एम इंटू जीरो स्क्वायर, इसका ले लेते हैं एम इंटू ए स्क्वायर लेंगे, और इसका ये भी ए है ना, बी मत ले लेना, एम इंटू ए स्क्वायर, अब फिर इसका एम इंटू जीरो स्क्वायर, तो कुल मिला के हो जाएगा M A square, M A square, two M A square. ये हो गया आंसर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम लोगों को याद ही कर लेना है। क्या है question? Find the moment of inertia of a system of two particle having mass m1 and m2, एक m1 है और एक m2 है, separated by a distance d about the centre of mass. दोनों के बीच में दूरी d है और सेंटर ऑफ मास के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। दोनों का सेंटर ऑफ मास कहां पर होगा? ये ज्यादा बड़ा दिख रहा है, वो छोटा दिख रहा है, तो ऑब्वियसली है कि बीच से थोड़ा सा इधर आ जाएगा ना। ये हो गया centre of mass. Centre of mass से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। तो जब मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे तो मास चाहिए और मास की दूरी चाहिए, तो यहां से यहां की दूरी निकालना पड़ेगा। इसको आर वन मान लेते हैं, इसको आर टू मान लेते हैं, और अच्छी तरह से पता है हम लोगों को कि आर वन का वैल्यू कितना आएगा। अगर ये दूरी आर वन बोले तो हम लोग शुरू करते थे एम टू लेते थे, एम टू इंटू दोनों के बीच का दूरी D divided by M one plus M two. अब जब आर टू लेना होगा तब आर टू लेना होगा तो क्या करेंगे, एम वन इंटू दोनों के बीच का दूरी D divided by M one plus M two. Very good. अब निकालना है moment of inertia. I is equal to M one into R one square, M two into R two square. तो आई इज इक्वल टू क्या होगा, M one into R one की जगह रख देता हूं M two into D divided by M one plus M two square, अब प्लस M two into R two, R two के स्थान पर M one into D divided by M one plus M two का होल स्क्वायर। आप देखो दोनों में कुछ कॉमन है, देखो यहाँ भी एम वन एम टू है इंटू डी स्क्वायर है, यहाँ भी M one into M two into D square है, तो क्या करता हूँ ना M one into M two को कॉमन ले लेते हैं। नीचे में भी देखो M one plus M two का होल स्क्वायर में से M one plus M two को कॉमन ले लेते हैं, होल स्क्वायर को कॉमन ले लेते हैं। तो ऊपर में क्या बचा, M one M two common लेते हैं, एम टू का स्क्वायर बच गया, यानी एम टू बच गया, एम टू तो ले चुके हैं ना, और डी स्क्वायर बाद में है। यहाँ क्या बच गया, एम वन बच गया, एम वन यहाँ का ले चुके हैं और इधर डी स्क्वायर है और हाँ ये बच गया। अब देखो ये स्क्वायर इससे कट गया तो क्या बच गया, बच गया M one into M two divided by M one plus M two into D square. कुल मिला के समझना ये है, ये तब याद रहेगा। देखो करना क्या है, एक एक्सिस बना देंगे और इस एक्सिस पर एक मास रखेंगे, म्यू बोलेंगे, म्यू, और उसकी दूरी डी कर देंगे, और ये हुआ एक्सिस ऑफ रोटेशन। और उस म्यू का वैल्यू कितना दे देंगे, M one into M two divided by M one plus M. तो इसको याद ही कर लेना है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको बोलते हैं reduced mass concept. Reduced mass concept, yes. दो बॉडी है एम वन एम टू, तो उसको सिंगल बॉडी में कन्वर्ट कर देंगे और उस सिंगल बॉडी का जो मास होगा उसको म्यू बोलेंगे और वो होगा M one M two divided by M one plus M two, और दोनों के बीच का दूरी डी है तो ये डी दूरी पर रख देंगे, तो एम इंटू डी स्क्वायर हो जाएगा, एम के जगह म्यू हो गया इंटू डी स्क्वायर। इसको याद ही कर लेना है, तुरंत टिक लग जाएगा सवाल में। जब क्वेश्चन बनाओगे तब फील करोगे वाह ये तो बहुत जल्दी हो गया। अब हम लोग इसको देखेंगे ध्यान से, moment of inertia of continuous mass distribution, यानी मास जब डिस्ट्रीब्यूटेड हो। इससे पहले हम लोग पॉइंट मास का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालते थे, यहाँ पर मास यहाँ से लेकर यहाँ तक फैला हुआ है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का तो फार्मूला हम लोगों ने देखा कि एम इंटू आर स्क्वायर था, तो मान लेते हैं इसका मास एम है, तो एम तो ठीक है ले लिए, लेकिन आर क्या लेंगे, दूरी क्या लेंगे, यहाँ से यहाँ दूरी देखो, मास यहाँ तक फैला है, यहाँ तक फैला है, तो आर लेंगे क्या, है ना समस्या। तो ऐसे सवालों में क्या करेंगे, ध्यान से देखना। करना क्या है, एक डीएम कट कर लेंगे, क्या कर लेंगे, एक डीएम कट कर लेंगे, डीएम, और उस डीएम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे। तो यहाँ से दूरी मान लेते हैं डीएम का आर है, कितना दूरी है, आर है। तो हम लोग पहले निकाल देंगे डीआई, डीआई मतलब moment of inertia of mass DM, moment of inertia of DM.
बराबर कितना हो जाएगा, dm into are square हो जाएगा। और अगर टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोले तो dm into are square को इंटीग्रेट कर देंगे। इंटीग्रेशन मतलब जोड़ना होता है, यानी ऐसा ऐसा छोटा छोटा dm का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल के जोड़ने का मतलब ये हुआ। जब तक क्वेश्चन नहीं बनाओगे तब तक फीलिंग्स आएगी नहीं। तो करेंगे कुछ सवाल, उसके बाद अपने आप समझ में आ जाएगा सब कुछ। देखो इसको समझते हैं ठीक से। देखो रॉड है, यहां भी रॉड है, यहां भी रॉड है। पहला केस में एक्सिस जो है ना सेंटर से पास कर रहा है, सेंटर से, और दूसरा केस में एक्सिस जो है ना इंड से पास कर रहा है। दोनों ही सिचुएशन में एक्सिस रॉड का परपेंडिकुलर है। लिखा हुआ axis passing through centre perpendicular to rod, axis passing through end perpendicular to rod. हम लोग देखे थे कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड करता है मास पर और उसके दूरी के स्क्वायर पर। तो इसको ऐसे समझते हैं technically, moment of inertia depend करेगा मास पर and distribution of mass about axis of rotation पर। इसको चाहो तो नोट कर सकते हो। Moment of inertia depends on mass and distribution of mass about axis of rotation, दूरी पर। तो एक बात बताओ, तो सोच के बताओ, मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसका ज्यादा होगा कि इसका ज्यादा होगा? दोनों ही केस में देखो मास है रड का एम और लेंथ है एल, यहां भी रड का मास एम है और लेंथ है एल। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस केस में ज्यादा होगा कि इस केस में? हाँ समझ में आ रहा है, दूरी पर डिपेंड करेगा। एक बात ध्यान रखना, मोमेंट ऑफ इनर्शिया मास पर तो डिपेंड करेगा ही, दोनों में मास सेम है, और इस बात पर ध्यान देना है कि मास कितना दूरी तक फैला हुआ है, कितना दूरी तक फैला हुआ है। मास अगर डिस्ट्रीब्यूटेड होता और पॉइंट मास हो तो देखते थे कि मास कितना दूरी पर फैला हुआ है। क्या देखते थे? मास कितना दूरी पर फैला हुआ होने से अच्छा है रखा हुआ है। यानी पॉइंट मास में हम लोग देखते थे कि एक्सिस ऑफ रोटेशन से मास कितना दूरी पर है, देखते थे ना इसे, ये एक्सिस था और ये मास एम था, तो आर था ये, तो एम आर स्क्वायर कर देते थे। लेकिन यहां पर देखेंगे मास कितना दूरी तक फैला है, जिसमें मास ज्यादा दूरी तक फैला रहेगा उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होगा। और डिस्ट्रीब्यूशन का स्टाइल भी देखना है कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो कुल मिला के लग रहा है कि इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होगा, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम होगा। देखो याद करने का भी ट्रिक रख लो, याद करने का भी ट्रिक को ध्यान में रखोगे तो याद भी रहेगा, वरना भूल जाते हैं हम लोग। इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम होगा तो इसलिए इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया को याद रखोगे एम एल स्क्वायर बाय, और यहां पर भी देखो एम एल स्क्वायर बाय। अब देखो अगर इसका, ध्यान से समझना टेक्निकल बात, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है तो भागा ज्यादा से होगा, और इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है तो भागा कम से होगा। तो याद रखना यहाँ पर 12 होता है और यहाँ पर 3 होता है, याद कर लेना। यानी किनारे से एक्सिस जाएगा तो M L square by three और बीच से एक्सिस जाएगा तो M L square by twelve. इसको हम लोग प्रूव भी कर सकते हैं, कर दूं क्या? हम लोग इसको प्रूव कर सकते हैं। देखो मान लेते हैं यहां से एक्स दूरी पर एक dx लेंथ को कट किया, मास लीनियरली डिस्ट्रीब्यूटेड है ना, और ये वाला पार्ट का मास है dm। Dm निकालना हम लोग सीखे थे सेंटर ऑफ मास में। Dm मतलब छोटा सा लेंथ dx का मास। तो सबसे पहले हम लोग सीखे थे ना लैम्डा बराबर mass per unit length, mass per unit length यानी मास बटा लेंथ। मास अगर m है और मास m कितना लेंथ का है, l लेंथ का, तो m बाय एल हो जाएगा। या इसी को लिख सकते थे dm बाय dx, यानी जितना का मास लेंगे उतने का लेंथ लेंगे। हम्म, तो एक तरह से dm is equal to कितना हो जाएगा, m by L into D x. लेकिन ऐसे मत याद रखना, ऐसे याद रखना, यूनिट लेंथ का मास अगर लैम्डा है तो dx लेंथ का मास हो जाएगा लैम्डा इंटू डी एक्स, और लैम्डा बराबर m बाय एल, यानी mass per unit length into length. समझ में आ रहा है ना, mass per unit length into length. ये हो गया मेरा डीएम। अब इसका डीआई निकाल लेते हैं। डीआई, डीआई बराबर क्या होगा, अगर डीएम इंटू एक्स स्क्वायर। अब देखो ये मास है डीएम और इसकी दूरी है एक्स, तो डीएम इंटू एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो सवाल है कि आई बराबर क्या होगा, फार्मूला में देखे थे डीएम इंटू एक्स स्क्वायर, उसको करते थे इंटीग्रेट। यहां पर देखो एक्स बराबर जीरो है और ये रड की लंबाई एल है, तो यहाँ एक्स बराबर कितना हो जाएगा, एल हो जाएगा। तो डीएम का वैल्यू फिट कर देता हूं, m by L into d x into x square, और यहां इंटीग्रेट करेंगे कहां से कहां तक, एक्स यहां पर वेरिएबल है, एक्स का मिनिमम वैल्यू कितना होगा जीरो और मैक्सिमम वैल्यू कितना होगा एल। यस, अब इंटीग्रेट करने आता है कि नहीं, थोड़ा सीधा कर देता हूं ना, m by L x square into d x, integration आता है ना, नहीं आता है, आता तो है। तो इसको इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा, m by L x square है तो एक्स क्यूब बाय थ्री, और लिमिट रख देंगे जीरो से लेके एल तक, बराबर हो जाएगा एम बाय एल। अब देखो ये वाला यहां रख देंगे एल क्यूब बाय थ्री, और ये वाला यहां रख देंगे जीरो क्यूब बाय थ्री। अब देखो ये एल स्क्वायर एल क्यूब में से एक एल कैंसिल हो जाएगा तो M L square by three आ गया, प्रूव्ड हो गया। थोड़ा थोड़ा मजा भी आया, थोड़ा थोड़ा दिक्कत भी हुआ, लेकिन ध्यान रहे जैसे ही पढ़ो, पढ़ने लगोगे तो सब आसान हो जाएगा, अपने आप ऑटोमेटिकली इजी हो जाएगा, इसलिए टेंशन नहीं लेना है। आगे देखो, इसको समझो ध्यान से। अब तक ने हम लोगों ने देखा कि एक रॉड है जिसका कि मास एम है, लेंथ एल है, ये सेंटर ऑफ मास है, तो moment of inertia M L square में बीच से था तो कम होता था तो ट्वेल्व था, और किनारे से ज्यादा होता था तो M L square by three. लेकिन प्रश्न ये उठता है कि वही रॉड है लेकिन एक्सिस ऐसे कर देता थीटा एंगल पर, यानी ये अब एक्सिस हो जाए, तो सवाल उठता है कि अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा। कहीं कहीं ऐसे दिखाता है, रॉड को दिखाएगा ऐसे ना, ऐसे दिखाएगा रॉड, और एक्सिस को ऐसे दिखाएगा, ऐसे दिखाएगा, और ये एक्सिस ऑफ रोटेशन होगा और ये थीटा होगा, दोनों एक ही है, यानी इसी को थोड़ा सा ऐसे कर दिए तो ये हो गया। तो ये रॉड है जिसका कि मास एम है, लेंथ एल है, अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा। तो प्रूव्ड तो ठीक है अपने जगह पर है, लेकिन एग्जाम में जब सवाल आएगा तो क्या प्रूव्ड करोगे? बिल्कुल नहीं। तो इसलिए कॉन्सेप्ट को बिना प्रूव्ड का समझना है। एम इंटू एल स्क्वायर होता था, एल यहाँ दूरी था और वो भी परपेंडिकुलर दूरी। तो यहाँ पर अगर ये दूरी एल है तो परपेंडिकुलर दूरी तो यहाँ से ऐसे देखेंगे ना, ऐसे ना, ये ना हुआ परपेंडिकुलर दूरी, ये नहीं, ये दूरी हुआ परपेंडिकुलर। तो ये अगर निकल जाएगा तो हो जाएगा काम। तो ये अगर एल है तो ये होगा एल कॉस थीटा और ये होगा एल साइन थीटा, यानी ये कितना होगा एल साइन थीटा। तो ध्यान रहे, यानी ये जब एल है तो ये परपेंडिकुलर दूरी कितना होगा, ये एल है तो L cos theta L sine theta. तो यानी मोमेंट ऑफ इनर्शिया अब जो हो जाएगा, हो जाएगा M into L sine theta. M L square किनारे से ज्यादा होता है तो थ्री लेंगे, तो ये हो जाएगा M L square by three sine square theta. एकदम इसको याद कर लेना है। बीच से M L square by twelve, किनारे से M L square by three, और अगर थीटा एंगल पर रहेगा तो M L square by three into sine square theta. जितना एंगल रहेगा ना उसमें साइन स्क्वायर लगा दोगे। मजा आ रहा है। अब देखो नेक्स्ट, इसको देखो एकदम ध्यान से।
ये एक रेक्टेंगल है, इसका लेंथ है ए और ब्रेड्थ है बी, और ये स्क्वायर है, ये ए है और ये ए साइड है। अगर इसको हम एक्सिस माने इसको, तो अगर इसको देखो, अगर इसको पिचका दे, पिचका दे तो रड बन जाएगा। एक बात पता है ना, मास को ध्यान से समझना है, जैसे मास यहां पर है तो moment of inertia M R square है, लेकिन यही मास को यहां से उठा के यहां ले जाए एक्सिस के पैरेलल में, या इसी मास को यहां से यहां फैला दे, दूरी तो वही रहेगा। यस, तो ध्यान रहे, मास अगर एक्सिस के पैरेलल में फैले, मास अगर एक्सिस के पैरेलल में फैले तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसका मतलब इसका किसके जैसा होगा, रड जैसा ही हो जाएगा। तो रड जैसा ही हो जाएगा, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा, M A square by B से जा रहा है तो कम होगा, तो यहाँ ट्वेल्व हो जाएगा। और अगर ये एक्सिस होता तब, तो इसके दोनों तरफ मास देखना है, यानी एक्सिस के दोनों तरफ मास देखना है, यानी एक्सिस के परपेंडिकुलर दूरी लेना है, तो कितना, कितना हो जाएगा, M B square by twelve हो जाएगा। यहाँ स्क्वायर है, ये एक्सिस ले लेता हूं, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा, एम ए स्क्वायर, बी से जा रहा था ना तो कम होगा, तो M A square by twelve. अगर ये एक्सिस होता तो हो जाता M A square by twelve. ध्यान से धीरे धीरे फील आना स्टार्ट हो गया होगा, मुझे पता है। और सारा सवाल देखना कितना जल्दी जल्दी बनेगा, इसलिए एकदम कंसंट्रेशन को बनाए रखो। नेक्स्ट देखो, अब इस दोनों को देखो, अब इन दोनों को देखो, यहां पर है रिंग और यहां पर है होलो सिलेंडर। एक्सिस बनाता हूं मैं, ये इसका सेंटर है और यहां से पास करता हुआ एक्सिस है, और रिंग का मास है एम और रेडियस है आर, और यहां पर होलो सिलेंडर है, होलो, ये इसका एक्सिस है, एक्सिस अंदर अंदर है, हम बाहर निकाल के दिखा दिए। ये है एक्सिस, इसका भी मास एम है और रेडियस आर, यानी ये रेडियस आर है, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है। तो यहाँ पर देख रहे हो जितना भी मास है ना, ये मास यहाँ से कितना दूरी पर है, आर दूरी पर। ये वाला मास कितना दूरी पर है, कैपिटल आर दूरी पर। डीएम इसको मान लेते हैं, डीएम इसको मान लेते हैं। ये वाला मास कितना दूरी पर यहाँ से, आर दूरी पर। ये वाला मास यहाँ से कितना दूरी पर, आर दूरी पर। सारा का सारा मास, यानी रिंग का सारा का सारा मास जो एम है आर दूरी पर ही है। तो इसीलिए क्यों ना लिख दूं डायरेक्ट एम आर स्क्वायर, यानी मोमेंट ऑफ इनर्शिया रिंग का हो जाएगा about an axis passing through centre a perpendicular to ring बराबर एम आर स्क्वायर। सेम बात ये, इसको पिचका देंगे तो रिंग बन जाएगा। अगर इसका लेंथ एल है तो एक्सिस के पैरेलल में जो लेंथ होता है ना, उस पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड नहीं करता, एक्सिस से परपेंडिकुलर दूरी पर ध्यान डिपेंड करता है, इस बात पर ध्यान रखना। तो एक्सिस के पैरेलल में जो लेंथ है ना, उस पर डिपेंड नहीं करेगा। तो सारा का सारा मास कितना दूरी पर है, आर दूरी पर है, इसलिए आई बराबर इसका भी एम आर स्क्वायर। ध्यान देना है, जो रिंग का होगा वही सिलेंडर का होगा। क्यों? क्योंकि एक्सिस ऑफ रोटेशन से मास की दूरी आर होगा इसमें भी, और एक्सिस ऑफ रोटेशन से मास का दूरी आर होगा इसमें भी। लेंथ पर डिपेंड नहीं करेगा क्योंकि लेंथ एक्सिस के पैरेलल में है, और एक्सिस के पैरेलल में मास को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, उसी मास को ना खींच के बड़ा कर दिए तो दूरी नहीं ना बदला, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो इसलिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं बदलेगा। यानी एक्सिस के पैरेलल में जो लेंथ होगा उस पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड नहीं करेगा। दोनों क्लियर है? अब हम लोग देखेंगे आगे। अब इसका देखो, ये डिस्क है, डिस्क मास कहां तक फैला है, यहां इसमें देखना है कि मास कहां तक फैला है। ये एक्स, ये सेंटर है और सेंटर से पास करता हुआ एक्सिस है, इसको बोलेंगे axis of rotation. Mass M है, रेडियस आर है, इसका भी मास एम है, रेडियस आर है, ये इसका एक्सिस है, इसी एक्सिस के अबाउट निकालना है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। रिंग के केस में क्या था, सारा का सारा मास आर दूरी पर था। रिंग के केस में सारा का सारा मास आर दूरी पर था, ऐसे देखे थे ना, ये रिंग था और ये एक्सिस था, तो सारा का सारा मास आर दूरी पर है ना, बीच में तो मास नहीं ना है, यहाँ से यहाँ आर दूरी है, सारा का सारा मास आर दूरी पर था, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम लोग लिख देते थे एम आर स्क्वायर। लेकिन इसमें सारा का सारा मास आर दूरी पर तो है नहीं, अंदर में भी मास है, नजदीक में भी मास है, दूर में भी मास है, यानी इसमें मास आर दूरी तक फैला है, आर दूरी पर नहीं, आर दूरी तक फैला है, इसलिए इसको याद कर लेना है। इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होगा सेंटर ऑफ मास के अबाउट M R square by two, यानी हाफ एम आर स्क्वायर। ये सेंटर ऑफ मास लिख देता हूं, इसका भी वही हाल होगा, दोनों का सेम होगा। I centre of mass, centre of mass से पास करता हुआ एक्सिस है, इसलिए आई सेंटर ऑफ मास लिख दिया हूं मैं। इसका भी कितना होगा, M R square by two, यानी हाफ एम आर स्क्वायर। ध्यान रहे, डिस्क और सिलेंडर का M R square by two, solid cylinder का, और रिंग और होलो सिलेंडर का एम आर स्क्वायर। मजा आ रहा है? अब देखेंगे नेक्स्ट, इस सबको याद करते चलो ना, सवाल देखो कितना जल्दी बनेगा। इसको हम लोग ध्यान से देखेंगे। एक है होलो स्फीयर, दूसरा है सॉलिड स्फीयर। होलो मतलब, होलो मतलब खोखला, स्फीयर मतलब गोला, यानी सेल इसी को बोलते हैं, यानी फुटबॉल टाइप का हो गया। और सॉलिड स्फीयर मतलब क्रिकेट बॉल टाइप का हो, छोटा ही है लेकिन अंदर में भी मास होता है। यह है सॉलिड स्फीयर और यह है होलो स्फीयर। अब एक बात बताओ, एक्सिस दोनों, दोनों ही केस में एक्सिस सेंटर ऑफ मास से ही पास कर रहा है, तो इसलिए एक्सिस जब सेंटर ऑफ मास से पास करेगा तो उसको बोलेंगे आईसीएम, यहाँ पर भी बोलेंगे आईसीएम, यानी moment of inertia about an axis passing through centre of mass, दोनों में एक ही बात बोलेंगे। इसका भी मास एम है और रेडियस आर है, इसका भी मास एम है, मास एम है, रेडियस आर है, दोनों ही केस में मास सेम है और रेडियस आर है। अब एक बात बताओ, किसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होगा और किसका कम होगा, ये बताओ, सोचो जरा सा। क्या बताए थे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया मास पे डिपेंड करेगा और मास का डिस्ट्रीब्यूशन, यानी मास कितना दूरी तक फैला हुआ है, कितना दूरी पर फैला हुआ है पॉइंट मास में, और डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूटेड मास में कितना दूरी तक फैला हुआ है, और डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से हो रहा है उस पर भी ध्यान देना है। देखो उतना ही मास किनारे किनारे है, यानी दूर दूर में मास है, और ये मास क्या कर दिया, यहां से यहां बिछा दिया है सब जगह, अंदर बाहर सब जगह, यानी उसमें मास की दूरी कम है इसके तुलना में, नहीं तो याद रहे इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होगा, तो इसका moment of inertia two by three M R square, two by three बोले तो zero point six six M R square हो गया, और इसका हो जाएगा two by five M R square, two by five M R square बोले तो zero point four M R square, यानी इसका कम होगा क्योंकि इसमें मास किनारे किनारे है तो ज़्यादा मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, यानी मास ज़्यादा दूरी पर है। थोड़ा थोड़ा सोच पा रहे हो, फील कर पा रहे हो, सोचना सीख गया ना तो सवाल जल्दी जल्दी बनना ही पड़ेगा सवाल को, तो इसलिए सोचने का भी कोशिश करो, सोचो सोचो।
अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसको हम लोग अब ध्यान से देखेंगे, इंपॉर्टेंट है। ये है डिस्क और ये भी है डिस्क, ये है साइड व्यू और ये है टॉप व्यू। उसी डिस्क को टॉप से देखते हैं। सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाले थे, कितना होता है? M R square by two होता है। ये भी वही चीज है, मास एम है, रेडियस आर है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहाँ, यहाँ पर डिस्क ऐसे है, इस प्लेन का परपेंडिकुलर और सेंटर से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया है ये। अब प्रश्न उठता है कि इसी डिस्क का एक टुकड़ा है, सेक्टर ऑफ डिस्क, यानी इसी डिस्क का एक टुकड़ा है और मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना है ओ से पास करता हुआ एक्सिस और इस डिस्क के प्लेन का परपेंडिकुलर हो, क्या होगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया? एक बात बताओ ईमानदारी से, मास का डिस्ट्रीब्यूशन इसमें जिस प्रकार से है और इसमें जिस प्रकार से है, क्या दोनों सेम है कि दोनों अलग है? दोनों सेम है ना, क्योंकि ये भी डिस्क का टुकड़ा है, ये भी डिस्क का टुकड़ा है। वो अलग बात है कि साइज में छोटा है, लेकिन है तो डिस्क के जैसा ही मास का डिस्ट्रीब्यूशन, यानी डिस्क ही है, तो इसीलिए इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी उतना ही होगा, याद कर लेना है, एम आर स्क्वायर। लेकिन एक बात ध्यान रहे, यहां पर पूरे का मास एम था, रेडियस आर था, यहां पर इतना ही टुकड़ा का मास एम है, इस बात को ध्यान देना। सेम बात यहां रिंग के केस में है, इसी को टॉप व्यू करके यहां दिखा है, एक्सिस को इस प्लेन के परपेंडिकुलर यहां से पास कराया है और ये वाला पार्ट सेक्टर ऑफ डिस्क है और यहां से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये वाला पार्ट का मास एम है और रेडियस आर है। यही है, कभी फोटो में ऐसे दिखाएगा, कभी ऐसे दिखाएगा, कंफ्यूजन ना हो इसीलिए मैंने दोनों तरह का फोटो बना के दिखाया। रिंग के केस में सेम बात होगा, रिंग के एक्सिस से पास करता हुआ, यानी रिंग के सेंटर से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है, एम आर स्क्वायर होता है ना, क्योंकि सारा मास यहां से आर दूरी पर है, टोटल मास एम यहां से आर दूरी पर था, इसीलिए आई बराबर एम आर स्क्वायर है। सेम बात यहां पर, ये जो टुकड़ा है ना, इसके प्लेन का परपेंडिकुलर ओ से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, axis passing through O perpendicular to plane, क्या होगा आंसर? यस, वही आंसर होगा, एम आर स्क्वायर। यहां पर पूरे का मास एम था, रेडियस आर था, यहाँ एक छोटा सा टुकड़ा जो है ना, इस टुकड़े का मास एम है और रेडियस आर है। सही है। अब देखेंगे नेक्स्ट, अब देखेंगे सॉलिड कोन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा। इस सबको याद कर लेना है। सॉलिड कोन समझते हो? आइसक्रीम खाए हो कभी? यस, वही वाला आइसक्रीम वाला ही है। इसका हाइट जो है ना एच है, और ये जो रेडियस है ना वो है आर, और एक्सिस क्या है ना यहां से पास कर रहा है, यहां से पास कर रहा है एक्सिस। अच्छा, इसको थोड़ा सा सॉलिड बनाता हूं। अब एक बात बताओ, क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस हाइट पर डिपेंड करेगा? बिल्कुल नहीं। इस बात को हमेशा ध्यान रखना। एक्सिस के पैरेलल में मास किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूटेड है उस पर फर्क नहीं पड़ता है। फर्क पड़ता है एक्सिस के परपेंडिकुलर मास का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, उस पर ध्यान देना है। इसलिए यहां पर भी एच पर डिपेंड नहीं करेगा और इसका आंसर हो जाएगा I is equal to three by ten M R square. मजा आ रहा है, पूरा मजा आएगा। इत्मीनान से आगे देखो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। इसको हम लोग ध्यान से समझेंगे। Theorem on moment of inertia. Moment of inertia पर दो थ्योरम है। एक थ्योरम है पैरेलल एक्सिस थ्योरम और दूसरा थ्योरम है परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। ये दोनों थ्योरम मोमेंट ऑफ इनर्शिया को निकालना और भी आसान कर देगा। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे पैरेलल एक्सिस थ्योरम। ध्यान से समझो। मान लेते हैं ये कोई बॉडी है और ये है उस बॉडी का सेंटर ऑफ मास, और इस सेंटर ऑफ मास से ये एक्सिस है जो पास कर रहा है। तो इसके अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा उसको हम लोग आईसीएम से डिनोट कर देते हैं। और अगर हमको एक नया एक्सिस ये है और बोले इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल देंगे और इसके अबाउट अगर निकालना हो तो इस थ्योरम को लगाएंगे। तो ये जान लेना है कि दोनों एक्सिस के बीच का ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है डी। डी यहां पर क्या है, perpendicular distance between these two axis. एक बात ध्यान रखना है, इसमें एक एक्सिस को सेंटर ऑफ मास से पास करना जरूरी है। क्लियर है बात?
अब देखो, अगर बोलेगा कि कोई एक्सिस है इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताओ, तो क्या करना है, सबसे पहले उसी के पैरेलल में सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल लेंगे और उसमें एम डी स्क्वायर जोड़ देंगे, जैसा कि ये थ्योरम बोलता है। ये I is equal to I C M plus M D square. Clear है? हाँ, एक बात ध्यान रखना कि इसमें एक एक्सिस को सेंटर ऑफ मास से पास करना जरूरी है, लेकिन जब तक सवाल नहीं बनाओगे तब तक फंडा क्लियर हो ही नहीं सकता है। इसलिए सबसे पहले सवाल बना के हम लोग देखेंगे। जैसे देखो ये सवाल क्या लिखा हुआ है, सॉलिड स्फीयर। इसमें क्या करना है, ये एक सॉलिड स्फीयर है, ये एक्सिस है जो इसके टेंजेंट से पास कर रहा है। सवाल में कह रहा है कि इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, ये कह रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन क्लियर है? तो जैसा कि अभी हम लोगों ने सीखा, ये सॉलिड स्फीयर का मास एम है और रेडियस are है। जैसा कि अभी हम लोगों ने सीखा कि पैरेलल एक्सिस थ्योरम में अगर किसी एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना हो तो सबसे पहले उसी के पैरेलल में सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल लेंगे और उसमें एम डी स्क्वायर जोड़ देंगे। यानी सबसे पहला काम क्या करना था, यानी बताए थे कि इसमें सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस होना जरूरी है, यानी यहां से पास करता हुआ एक्सिस पहले चुनेंगे और इसके अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा उसको बोल देते हैं आईसीएम। तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम के हिसाब से आई यानी इसके अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा बराबर ICM plus M D square. यहाँ डी बराबर क्या रखेंगे, यहाँ डी बराबर आर हो जाएगा, डी बराबर आर हो जाएगा, दोनों एक्सिस के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो आईसीएम क्या होता है, सॉलिड स्फीयर का, सॉलिड स्फीयर का moment of inertia centre of mass से पास करता हुआ एक्सिस का अबाउट कितना होता है, two by five M R square, नहीं plus M D square, D की जगह आर लिख देंगे, तो जोड़ करेंगे, जोड़ेंगे तो कितना आएगा, seven by five M R square. Clear है? अब यहां पर है डिस्क के बारे में, इसको भी समझ लेते हैं। देखो मान लेते हैं डिस्क है, ये डिस्क के टेंजेंट से पास करता हुआ कोई एक्सिस है, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताओ। और ये जो एक्सिस है ना, इस डिस्क के प्लेन का परपेंडिकुलर और टेंजेंट से क्रॉस कर रहा है, तो इस पैरेलल एक्सिस थ्योरम के आधार पर क्या करना है, सबसे पहले सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस ढूंढेंगे जो इसी के पैरेलल में है। ढूंढ लिए, ढूंढ लिए, और इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, और इसके अबाउट हम लोगों को पहले से पता है। तो I is equal to क्या लिखेंगे, I centre of mass plus M into D square, M D square. अब देखो डिस्क का मास मान लेता हूं एम है और रेडियस आर है, तो आई सेंटर ऑफ मास क्या होगा, डिस्क है, ध्यान रहे क्या चीज है, डिस्क है। तो डिस्क का moment of inertia centre of mass के अबाउट कितना होता है, M R square by two होता है। अब आई सी एम का वैल्यू आया, आई ये दूरी कितना लेंगे, डी बराबर यहाँ पर आर हो जाएगा, तो एम इंटू आर स्क्वायर हो जाएगा, तो ये बराबर कितना होगा, three by two M R square. यानी यहाँ से पास करता हुआ एक्सिस के about moment of inertia disc का M R square by two है, और यहाँ से पास करता हुआ एक्सिस के about moment of inertia M R square by two plus M R square, यानी three by two M R square. यहाँ भी यहाँ से पास करता हुआ एक्सिस के about two by five M R square, और यहाँ से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट उसमें एक एम आर स्क्वायर और जोड़ देंगे, निकल जाएगा। तो धीरे धीरे परसेप्शन आएगा, जरूर आएगा, कंसंट्रेट होके बने रहोगे। अब करेंगे नेक्स्ट सवाल। अब इस दो एग्जाम्पल को समझना है, ध्यान से देखो क्या है। ये एक रॉड है जिसका कि मास एम है और लेंथ एल है, रॉड है, ध्यान रहे ये, और इसके बीच का ये दूरी है एक्स। इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, क्या होगा। दूसरा है ये होमवर्क होगा, इसका आंसर मैं बताता हूं, चैलेंजिंग सवाल है। इसका आंसर है five by three M R square. ये तुमको बना के भेजना है, कैसे बनता है। इस पॉइंट के अबाउट एक्सिस होगा जो इसके प्लेन का परपेंडिकुलर होगा, यानी एक्सिस पासिंग थ्रू पी और perpendicular to the plane of rod. ये एक रॉड है और ये एक रॉड है, इसका मास एम है, लेंथ एल है, इसका भी मास एम है, लेंथ एल है, और इसके प्लेन के परपेंडिकुलर में पी से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना। और ये सवाल तो बन ही जाएगा। सबसे पहले क्या करना है, ऐसे भी तो डायरेक्टली लग रहा है बन रहा है कि इस एक्सिस से सारा का सारा मास एक्स दूरी पर, ऐसे भी देखो एक्सिस के पैरेलल में मास का डिस्ट्रीब्यूशन से कोई फर्क नहीं पड़ता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया पर। तो आईसीएम अगर हम करना भी चाहें, इसकी चौड़ाई तो हम लोग नेग्लिजिबल मानते हैं, तो आईसीएम बराबर यहाँ क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो I is equal to हो जाएगा ICM plus M D square. ICM यहाँ पर जीरो है और एम डी, डी के जगह एक्स स्क्वायर का यूज कर लेंगे। ऐसे भी बन सकता बन सकता था, टोटल मास यहाँ से एक्स दूरी पर था तो डायरेक्ट एम एक्स स्क्वायर हो जाता है। तो क्या ये चैलेंज स्वीकार है तुझे? सच में पक्का बना के भेजोगे?
जरूर भेजना, इतना इसका आंसर होगा। तो अब हम लोग आगे देखते हैं। हम लोग पैरेलल एक्सिस थ्योरम को समझे, उस पर कुछ सवाल भी किए, मजा आया था। अब हम लोग बात करेंगे परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम का। ध्यान से समझोगे, ये दोनों थ्योरम सवाल को बनाने में बहुत मदद करेगा, इसलिए जरूरी है समझना इसको। मान लेते हैं एक बॉडी है। सबसे पहले बात याद रखना, ये जो बॉडी है ना एक्स वाई प्लेन में, body is in X Y plane, पहले ये समझ लो। यानी इसको हम मान लेते हैं एक्स एक्सिस और इसको मान लेते हैं वाई एक्सिस, और इस पॉइंट को हम सेंटर ऑफ मास मान लेते हैं और इसको मान लेते हैं जेड एक्सिस। इन दोनों के बीच में कितना एंगल होना चाहिए, 90 डिग्री का ना, और इन दोनों के बीच में भी सब एक्सिस के बीच में एक दूसरे से 90 डिग्री का एंगल है। पहला तो क्लियर हो गया, बॉडी एक्स वाई प्लेन में है। अब इससे पहले ये समझ लें ये थ्योरम किसके लिए एप्लीकेबल है, क्या हर तरह के बॉडी के लिए एप्लीकेबल है? नहीं, ये सिर्फ टू डी बॉडी के लिए एप्लीकेबल है, यानी for two D body only, सिर्फ टू डायमेंशनल बॉडी के लिए एप्लीकेबल है। ये भी समझ गए हम लोग। ये थ्योरम क्या कहता है, तो सबसे पहले समझो एक्स एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा उसको हम लोग आई एक्स मान लेते हैं, और वाई एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा उसको आई वाई मान लेते हैं, और जेड एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा उसको हम लोग I Z मान लेते हैं। ये बात समझ गए। तो ये थ्योरम बोलता है कि I Z बराबर I X plus I Y. ये क्लियर हो गया। I X and I Y दोनों को जोड़ेंगे तो बराबर I Z होगा, जहां I Z बराबर क्या है, इसको लिख देता हूं, I Z बोले या आई सेंटर ऑफ मास बोले, दोनों को एक समझना है, तो इसको हम लोग आई सी एम बोल देते हैं, बराबर I X plus I Y. ये आई सी एम क्या है फिर से समझ लेते हैं। ये आई सी एम है moment of inertia about an axis passing through centre of mass perpendicular to plane. याद रखना, यानी बॉडी के प्लेन का परपेंडिकुलर और सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, अब से उसको हम लोग आई सी एम कंसीडर करेंगे।
अब हम लोग इस सवाल का यानी इस थ्योरम का ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट कैसे लेंगे, इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट समझाता हूं, यानी उसको कहेंगे tricks for symmetrical bodies. Symmetrical bodies बोले तो जैसे देखो रिंग है, डिस्क है, स्क्वायर प्लेट है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इस तरह का बॉडी को सिमेट्रिक बॉडी बोलेंगे। उसके लिए ये एप्लीकेबल होगा, ध्यान रखना। जैसे कि मान लेते हैं सिमेट्रिकल बॉडी है ये, और यहां पर सेंटर ऑफ मास है, ये मेरा एक्स एक्सिस है और ये मेरा वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। तो यहां पर करते क्या है ना कि एक्स एक्सिस को थोड़ा सा पीछे बढ़ा देते हैं, बढ़ा दिए, और वाई एक्सिस को भी पीछे बढ़ा देते हैं, दिख रहा है ना। और ये पॉइंट को सेंटर ऑफ मास बोल देते हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, I Z या आई सी एम बोलेंगे। अब देखो ये जो एक्स एक्सिस है इसके अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल रहे थे, ये भी एक्सिस सेंटर ऑफ मास से ही पास करता है। तो बॉडी के प्लेन में जो एक्सिस होगा और सेंटर ऑफ मास से पास करेगा उसको हम लोग अब से आई सी एम डैश बोलेंगे। क्या बोलेंगे, आई सी एम डैश। अब देखो बॉडी है सिमेट्रिक, सिमेट्रिक बॉडी होने का मतलब जो moment of inertia X axis के अबाउट होगा वही moment of inertia Y axis के अबाउट होगा। तो इसको भी हम लोग आई सी एम डैश से बोल देते हैं। इस बात पर ध्यान रखना, आई सी एम डैश क्या है, आई सी एम डैश है moment of inertia about an axis passing through, कहां से पास करेगा, सेंटर ऑफ मास से, हाँ, in the plane, in the plane, यानी एक्सिस जो है ना सेंटर ऑफ मास से पास करेगा और उसके प्लेन में रहेगा, बॉडी के प्लेन में। और आईसीएम क्या है, बॉडी के प्लेन का परपेंडिकुलर और सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट, उसको आईसीएम बोलेंगे। ऐसे मानने से क्या फायदा, देखना कितना जल्दी जल्दी हम लोग सवाल बना जाते हैं, इसलिए बता रहा हूं सवाल को एकदम फास्ट बनाने के लिए ये बता रहा हूं मैं। तो अब देखो I Z बराबर हम लोग जानते हैं I x plus I Y, बिल्कुल सही। तो यहां पर I Z को आई सी एम बोल देता हूं और इसको आई सी एम डैश, और ये भी हो गया I C M dash, symmetric body है इसीलिए, तो ये हो जाएगा two I C M dash, ये हो गया आई सी एम। तो याद कर लेना I C M dash is equal to I C M divided by two, यानी बॉडी के प्लेन में सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट अगर मुझको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना हो तो बॉडी का प्लेन का परपेंडिकुलर सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया का आधा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आधा हो जाएगा। इतना जल्दी कैसे एक्सपर्ट हो जाओगे? कुछ सवाल तो बनता है, तो कुछ सवाल करते हैं और झट से इस कॉन्सेप्ट को समझ के तुरंत तुरंत सवाल को बनाना शुरू करते हैं हम लोग। तो देखो कुछ सवाल, तो समझो ध्यान से। रिंग है, ये क्या है? About centre of mass perpendicular to plane, यानी ये सेंटर ऑफ मास है और इस प्लेन का परपेंडिकुलर है, इसके अबाउट हमको बताना है पहले। रिंग का मास एम है और रेडियस are है, क्या होगा आंसर? इसको बनाना है, पहला बात है। दूसरा बात है about tangent perpendicular, about tangent perpendicular to plane, यानी प्लेन का परपेंडिकुलर होगा। जैसे ये देखो, ये प्लेन में है तो इसके अबाउट नहीं बोल रहा है, बोल रहा है इसके अबाउट बताओ, इसके अबाउट, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा। क्वेश्चन समझ रहे हो? पहला है सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ और प्लेन का परपेंडिकुलर, दूसरा है प्लेन के परपेंडिकुलर और टेंजेंट से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट, अबाउट टेंजेंट, ये हुआ टेंजेंट, अब परपेंडिकुलर टू प्लेन, प्लेन का परपेंडिकुलर, यानी ऐसे ऐसे रिंग है और ऐसे ऐसे एक्सिस है। ये है अबाउट डायमीटर, डायमीटर मतलब ये हुआ डायमीटर। सब में ध्यान रहे मास एम है और रेडियस are है, मास एम रेडियस are. इसमें क्या कर रहा है? About tangent in the plane of ring, यानी टेंजेंट से पास करेगा और रिंग के प्लेन में होगा। क्वेश्चन तो उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा, समझ में आ गया। ये तो हम लोगों को पता है रिंग के लिए कितना होता है, एम आर स्क्वायर होता है।
इसके अबाउट पता है, इसके अबाउट कितना होगा? इसके अबाउट होगा I C M plus M D square का यूज करेंगे। आई सी एम मतलब एम आर स्क्वायर ने, एम आर स्क्वायर प्लस ये एम आर स्क्वायर हुआ इसके अबाउट, और इसी के देखो ये पैरेलल में है, तो कौन सा थ्योरम लगा देंगे? पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगा देंगे। तो क्या हो जाएगा? एम इंटू आर स्क्वायर हो जाएगा। तो कुल मिला के कितना हो जाएगा? टू एम आर स्क्वायर। ये सही है। अब ये कितना होगा? ये एक तरह से सेंटर ऑफ मास से पास कर रहा है और बॉडी के प्लेन में है। कहाँ है? बॉडी के प्लेन में। तो ये आई सी एम डैश हो जाएगा। हम्म, तो आई सी एम डैश यानी बॉडी के प्लेन में सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस बराबर होता है बॉडी के प्लेन के परपेंडिकुलर सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस का आधा, यानी यही वाला एक्सिस नहीं ये है, तो ये आई सी एम का आधा हो जाएगा। तो आई सी एम कितना होता है बॉडी के प्लेन का परपेंडिकुलर, पता है ना, एम आर स्क्वायर होता है बटा टू। इसका क्या होगा? इसका तो हम लोग जान गए, तो इसका कितना होगा? तो फार्मूला लगाएंगे, आई बराबर I C M plus M D square. तो आई सी एम के बदले यहाँ आई सी एम डैश ले लेता हूँ, क्योंकि इसी के पैरेलल में सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट पहले लेंगे ना, तो ये हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, रिंग का इसके अबाउट एम आर स्क्वायर है तो डायमीटर के अबाउट एम आर स्क्वायर बटा टू हो जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? रिंग के प्लेन का परपेंडिकुलर एक्सिस के अबाउट एम आर स्क्वायर, तो उसके रिंग के प्लेन में जो एक्सिस जाएगा सेंटर ऑफ मास से एम आर स्क्वायर बटा टू हो जाएगा, अब plus M D square, D की जगह आर स्क्वायर, इसके अबाउट तब निकल जाएगा, तब बराबर कितना हो जाएगा, three by two M R square. ये अच्छा से क्लियर है, ठीक से देख लो कैसे कैसे किए। अब हम लोग सेम बात करेंगे डिस्क के केस में, तो उसको भी ध्यान से देख लो, ठीक से समझो। डिस्क है, पहला है about centre of mass perpendicular to plane, यानी प्लेन का परपेंडिकुलर और सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट, ये है पहला। ये क्या होगा बताओ तो, ये क्या होगा, आई सेंटर ऑफ मास, यानी सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ और प्लेन का परपेंडिकुलर, उसको आईसीएम बोलते हैं हम लोग। और ये डिस्क है ना, क्या है, डिस्क है, तो डिस्क का कितना होगा, एम आर स्क्वायर बटा टू हो जाएगा। ये हो गया। अब इसमें देखते हैं, इसमें लिखा हुआ है about tangent perpendicular to plane, यानी ये सेंटर ऑफ मास है और ये डिस्क का प्लेन है और उसके परपेंडिकुलर डिस्क बना रहा हूं ऐसे ऐसे, थोड़ा सा कलरफुल कर देता हूं, और यहां से पास करता हुआ एक्सिस है, यहाँ से। तो कैसे निकालेंगे? तो ये तो सेंटर ऑफ मास से तो पास कर नहीं रहा है, तो क्या करेंगे, इसी के पैरेलल में सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल देंगे। अभी निकला हुआ था आई सी एम बराबर M R square by two, जान चुके हैं हम लोग। तो इसके अबाउट कितना होगा, इसके अबाउट होगा I C M plus M D square, D की जगह आर ले लेंगे, आई सी एम बराबर M R square by two plus M D, D की जगह आर स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, ये three by two M R square. एकदम आराम से देखना, इत्मीनान से। इसमें क्या कर रहा है, अबाउट डायमीटर, यानी ये डिस्क है, क्या है, डिस्क है। डायमीटर कहाँ से पास करता है, सेंटर ऑफ मास से पास करता है। तो डायमीटर के अबाउट पूछ रहा है, तो इसको कह सकते हो ये वाला चीज, हाँ इसको कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं, इसलिए कह सकते हैं कि ये जो एक्सिस है सेंटर ऑफ मास से पास कर रहा है और बॉडी के प्लेन में है, इसलिए आई सी एम डैश बोल सकते हैं। तो कितना होगा, ये आई सी एम होगा, आई सी एम डैश जो होगा ना, आई सी एम का आधा हो जाएगा, आई सी एम का आधा। आई सी एम जैसे ये हुआ ना, आई सी एम क्या है, बॉडी के प्लेन का परपेंडिकुलर सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस। तो ये अभी तो निकाले थे ना, पहले से भी जानते हैं हम लोग ने, हाफ एम आर स्क्वायर होता है, ये कितना होता है, M R square by two होता है, उसमें दो से भागा देंगे तो चार हो जाएगा। हम्म, ये है about tangent in the plane of disc. ये डिस्क है और यहां से पास करता हुआ एक्सिस के अबाउट पूछ रहा है टेंजेंट। तो बहुत आसान है, सेंटर ऑफ, ये तो सेंटर ऑफ मास से पास करने रहा है, तो क्या करेंगे, पहले सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस चुनेंगे और उसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम लोग निकालना सीख गए हैं, कितना होगा, ये हो जाएगा M R square by four, सीख गए हो कि नहीं। यानी इसके अबाउट जो होगा ना, डिस्क के प्लेन का परपेंडिकुलर सेंटर ऑफ मास से पास करता हुआ एक्सिस का आधा होता है। डिस्क के बारे में पहले से जानते हैं कि नहीं, हाफ एम आर स्क्वायर होता है, यानी M R square by two होता है, तो उसका भी आधा हो जाएगा, M R square by four हो जाएगा। तो ये क्या होगा, बहुत आसान है। फार्मूला कौन सा लगाएंगे, parallel axis theorem, I C M plus M D square, I C M बराबर M R square by four और M D square is equal to M R square. जोड़ जार करेंगे तो क्या होगा, five by four M R square हो जाएगा।
ठीक से समझ में आया? कुछ कुछ मजा आ रहा है? एक ही साथ देखो कितना शानदार तरीके से मैंने अरेंज किया। तो इस तरह से समझने में आसानी होती है, यानी डिस्क से रिलेटेड सारा कॉन्सेप्ट को मैंने कर डाला है। अब क्या करोगे, अब इन दो सवाल को वीडियो पॉज करके बनाओ। तो पहले क्वेश्चन में क्लियर कर देता हूं। ये एक रेक्टेंगुलर लेमिना है, ये साइड ए है और ये साइड बी है, और ये स्क्वायर है तो ये भी साइड ए है और ये भी साइड ए है। क्वेश्चन में कह रहा है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताओ। ये तो क्लियर है नहीं, क्या है, लेमिना है, यानी प्लेट है, कोई चार, कोई चार रड नहीं है, एक प्लेट है। क्या है, प्लेट। जैसे ये प्लेट है, देखो प्लेट है, यही प्लेट समझो, और यही स्क्वायर में प्लेट है। तो क्वेश्चन में बोल रहा है कि सेंटर से पास करता हुआ एक्सिस और परपेंडिकुलर टू द प्लेन, यानी एक तरह से बोल रहा है कि आई जेड बताओ या आई सी एम बताओ, एक के बात हुआ, ये कह रहा है दोनों में। तो क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले यहां से पास करता हुआ एक्सिस आई एक्स ले लेते हैं और इसके परपेंडिकुलर में इधर आई वाई ले लेते हैं, और हम लोग अप्लाई कर देंगे कौन सा थ्योरम, हम लोग अप्लाई कर देंगे परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। यहां पर बोलो आई एक्स बराबर क्या होगा, आई एक्स बराबर, आई एक्स बराबर हो जाएगा, ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, और ये है वाई एक्सिस, तो आई एक्स बराबर हो जाएगा, देखिए एक्स एक्सिस है ना, एक्स एक्सिस के दोनों तरफ लंबाई कितना है एम, यानी एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर जो लेंथ है ना रॉड का, रॉड जैसा ही होगा ना, M B square by twelve, और ये आई वाई बराबर M A square by twelve. तो I Z या आई सी एम बराबर क्या होगा, I X plus I Y, यानी M by twelve A square plus B square. हम्म, समझ में आ गया। इसके अबाउट पूछ रहा था, इसके अबाउट, तो I X plus I Y कर दिए। सेम बात इसमें है, I Z निकालना है तो क्या करना है, पहले आई एक्स निकाल दो, आई वाई निकाल दो, इसको एक्स एक्सिस मान लो, इसको वाई एक्सिस मान लो, इसको एक्स एक्सिस, इसको वाई एक्सिस। तो आई एक्स बराबर क्या होगा, आई एक्स, यानी ये अगर एक्सिस होगा तो इसके परपेंडिकुलर दूरी है रॉड का ए, तो एम ए स्क्वायर बाय बीस से जा रहा है ना, तो ट्वेल्व हो जाएगा। और ये अगर एक्सिस होगा तब क्या होगा, M A square by twelve हो जाएगा। तो I Z या आई सी एम बराबर क्या होगा, I X plus I Y, और आई एक्स बराबर M A square by twelve, और ये भी M A square by twelve है, दोनों को जोड़ेंगे, सब कुछ करेंगे तो M A square by six हो जाएगा।
मजा आया खूब ना? क्या करना है अब?